अस्सलामुअलैकुम। तो आप लोगों ने देखा मैंने biryani बनाई है, तो उसकी Recipe मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ दम biryani और मैंने कांदा फ्राई करने के लिए चढ़ा दिया है। सबसे पहला काम मैं वही कर रही हूँ। और यहाँ चाय पक रही है, चाय पीने के बाद मैं लगाऊंगी अब चिकन को मसाला। तो मैंने कांदे को फ्राई कर लिया है और यहाँ पे चिकन के लिए मैंने जो है कच्चे चिकन के अंदर अदरक लहसुन और ये जो गरम मसाले हैं, जावित्री, जायफल, काली मिरी, दालचीनी, बड़ी इलायची, जितना सब कुछ था सारा गरम मसाला और अदरक लहसुन मैंने एक साथ ही पीस लिया है। वो मैं इसके अंदर ऐड करूँगी कच्चे चिकन में। चिकन को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और कांदे को मैंने फ्राई करके निकाल लिया है, वो ठंडा हो रहा है, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे गरम मसाला क्या क्या मैंने ऐड किया, तो फिर से एक बार बता देती हूँ। अदरक लहसुन में मैंने दालचीनी, काली मिरी, लौंग, बड़ी इलायची और जावित्री फूल और जायफल। वैसे तो देखो जावित्री और जायफल जो है ना दम के टाइम पे, जब हम दम पे रखते हैं ना तब ऐड करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा रहता है। लेकिन अभी इतनी सी क्वांटिटी मैं अलग से जायफल और जावित्री की पीसती तो वो बराबर से पीसता भी नहीं था और फिर नहीं होता है, मतलब वो बारीक नहीं होता है, तो इसलिए मैंने सोचा मैं मसाले में ही एक साथ पीस लूँ, ठीक है। तो बस यहाँ पे अभी मैं दही ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे चिकन जो है पौना किलो से ज़्यादा चिकन है, तो मैं यहाँ पे ना आधे किलो से थोड़ा कम दही ऐड कर रही हूँ और थोड़े से टमाटर मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए हैं, ठीक है। आप चाहो तो दही की क्वांटिटी और बढ़ा दो और टमाटर नहीं भी डालेंगे तो चलेगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ लाल मिर्ची की बुक्की, ये हॉट रेड चिली पाउडर है वो मैंने ऐड किया है एवरेस्ट का। धनिया की बुक्की ऐड की है और हल्दी की बुक्की ऐड करूँगी और नमक ऐड करूँगी, ठीक है। और जो कांदा मैंने फ्राई किया है ना, बस वो मैं लेकर इसके अंदर चूर चूर के ऐड करूँगी। आप चाहो तो पीस के भी ऐड कर सकते हो, बट मैं उसको चूर के ही ऐड करूँगी, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा दही कम लग रहा था तो मैंने दही और ऐड कर दिया। वैसे ये biryani ना एक्चुअली में मेरे घर में ना दो दिन पहले बनने वाली थी, फ्राइडे के दिन बनने वाली थी। मेरी बेटी दो दिन से बोल रही है अम्मी biryani खाने का, लेकिन मैंने होल्ड पे रखा था और मैं संडे के दिन बना रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड के जो फ्रेंड है ना वो संडे के दिन चिकन खाते हैं, तो स्पेशली उनके लिए भी समझ लो कि मैं मुझे भिजवाना है, तो मैंने संडे का दिन चूज़ किया कि मेरी बेटी भी खा ले और इनके दोस्त को भी पहुँचा दूँ, जहाँ से नहीं कि मुझे मोदक आया था गणपति का, तो उनके लिए भी भेजना है। तो बस यहाँ सारे मसाले को मैं ना अच्छी तरीके से इसमें लगा दूँगी, अच्छी तरीके से मसल लूँगी ताकि मसाला चिकन को अच्छी तरीके से लग जाए। अब मैं इसको रख दूँगी साइड में उठा के, इसमें कुछ और चीज़ें भी ऐड करनी है तो ये साइड में अपना रेस्ट करेगा, तब तक मैं आगे की तैयारी करूँगी।
जैसे कि पुदीना काटना, कोतमीर काटना, आलू जो है आलू मैं ऐड करती हूँ इसके अंदर दो तीन टुकड़ा, क्योंकि मैं और मेरी बेटी को हर खाने में आलू चाहिए। आप चाहो तो biryani में आलू ऐड करो चाहे मत करो, वो आपकी मर्ज़ी है, टोटली डिपेंड करता है आप पे। तो यहाँ पे मैंने ना दो हरी मिर्ची ले ली है, वो मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। आलू मैंने ऐड कर दिया, थोड़ा कट कोतमीर, थोड़ा सी पुदीना ऐड कर दूँगी और ये जो सारी चीज़ें हैं मैं गार्निशिंग के लिए रख दूँगी, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो तेल है जिसके अंदर अनियन मैंने फ्राई किया था वो भी मैं इसके अंदर ऐड करूँगी, ठीक है। थोड़ा अभी ऐड करूँगी, ये बहुत ज़्यादा तेल है, ये पूरा नहीं जाएगा biryani में। थोड़ा मैं अभी ऐड करूँगी, थोड़ा मैं दम पे चढ़ाऊँगी तब ऐड करूँगी और बाकी एक्सेस जो ऑयल होगा वो मैं उठा के रख दूँगी, ठीक है। यहाँ पे मैंने ऑयल को भी अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अब मैं इसको एकदम ही साइड में छोड़ दूँगी, ये अपना रेस्ट करेगा तब तक कि मैं साइड में अपना चावल जो है ना, चावल की तैयारी करूँगी। तो चावल को मैंने भिगा के रख दिया था और चावल कोई ब्रांड वाले यूज़ नहीं करती हूँ मैं biryani के लिए। हमारे उधर राशन की दुकान पे सौ रुपये किलो राइस मिलते हैं, वही मैं ऐड करूँगी। तो यहाँ देख सकते हैं जो एक्सेस ऑयल था ना वो मैंने डब्बे में निकाल लिया और यही टोप के अंदर मैं बिना धोए के इसमें चावल के लिए पानी गर्म करने के लिए चढ़ा दूँगी। तो पानी के अंदर मैं सिंपली ऐड करूँगी नमक, तेज़ पत्ता, अक्खे खड़े गरम मसाले मैं बिल्कुल भी अभी ऐड नहीं कर रही हूँ, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। अब वो मैं कभी ऐड करती हूँ कभी नहीं ऐड करती हूँ, तो बस ऐसा है। अभी मैं सिर्फ इसमें तेज़ पत्ता ऐड करूँगी और नमक, और हाँ नींबू के छिलके कंपलसरी मैं ऐड करती हूँ, क्योंकि नींबू के छिलके ऐड करने से चावल जो है वो खुले खुले होते हैं। और सेम टोप में मैंने चावल क्यों उबालने चढ़ाया, क्योंकि उसके अंदर थोड़ा सी तेल है जिस वजह से चावल चिपकेंगे नहीं बॉईल होते वक्त भी। और वैसे भी हमें ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, बस हमें ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट ही कुक करना है। बाकी जो चावल पकेंगे वो पकेंगे हमारे जो मसाले का जो पानी छूटेगा अभी गैस पे, वो पानी में वो चावल दम होंगे। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे चावल बॉईल हो गया है, तो ये ट्वेंटी परसेंट कुक हुआ है, मतलब ट्वेंटी मतलब एक भाप चावल पका हुआ है। तो थोड़ा जो चावल होगा मसाले पे मैं कम कुक वाला पहले बिछाऊंगी एक परत, और जैसे कि टेन परसेंट कुक है तो मैं अभी एक परत ऐसी बिछा दूंगी और उसके बाद ट्वेंटी परसेंट कुक करके ऊपर और अलग डालूंगी, क्योंकि टेन परसेंट कुक मैंने इसलिए किया ये पहले परत क्योंकि मसाले पे जाने वाले चावल बहुत जल्दी कुक हो जाते हैं, वो चिकट हो जाते हैं, तो इसके लिए उसको कम कुक रखा। और बाकी जो मैं ऐड करूँगी वो थोड़ा फाइव टेन परसेंट ज़्यादा कुक था, तो उसको मैंने ये जाली में अच्छे से छान लिया है। तेज़ पत्ते मैंने निकाल लिए, नींबू का छिलका भी मैंने निकाल लिया है। बस ये चावल को मैंने इसके अंदर अच्छी तरीके से फैला लिया है। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी जो मैंने गार्निशिंग के लिए रखा था बरिस्ता, जो कि है हमारा अनियन, फ्राई अनियन है, वो मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। और पुदीना कोत पुदीना कोतमीर वो ऐड करूँगी। लेकिन सबसे पहले मैं यहाँ पे कलर ऐड कर रही हूँ। तो कलर मैं ऐड कर रही हूँ ज़रदा कलर, जिसे बोलते हैं ज़ाफ़रान कलर समझ लो। ज़ाफ़रान नहीं था मेरे पास इसलिए फूड कलर यूज़ कर रही हूँ। तो मैं दूध में ऐड करके कर रही हूँ ताकि कलर ज़्यादा ब्राइट ना हो। आप पानी में मिला के भी कर सकते हैं, पानी में मिलाने से ये कलर थोड़ा डार्क आता है, दूध में मिलाने से ये थोड़ा सी लाइट आता है। और थोड़ा थोड़ा ग्रीन कलर भी मैं छिड़क रही हूँ।
तो ऐसा है। और आप लोगों को मेरे वॉइस ओवर में आजू बाजू वालों की आवाज़ आ रही होंगी तो ऑब्वियसली मेरी गली में थोड़ी चिल्लम चाली हो रही है अभी, तो उसको इग्नोर कीजिए। और बस अगर आपको लोगों को मेरी ये Recipe पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना मेरे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मेरे आने वाले वीडियो की हर नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलेगी, इसलिए बेल आइकन को प्रेस करना, ओके। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने सारी गार्निशिंग कर दी है और साथ ही साथ मैंने थोड़ा ऑयल भी ऐड कर दिया है। आपको ये स्टेज पे घी ऐड करना होता है, बट मेरे पास घी अवेलेबल नहीं है और आपके भाईजान अभी घर में नहीं है, तो मैंने सोचा टाइम हो जाएगा, तो मैंने यहाँ पे ऑयल ऐड कर दिया जो मेरा अनियन वाला था। अब मैं इसको चढ़ा दूँगी दम पे, ठीक है। यहाँ पे ना मैं नींबू का जो रस था ना वो मैंने निकाल के रखा था, वो ऐड करना भूल गई थी, तो अब मैं वो ऐड कर दूँगी, ठीक है। तुरंत ही मैंने खोल दिया, तुरंत ही मैंने ऐड कर दिया। मुझे झट से याद आ गया, कलसी रखने से पहले याद आ गया कि मैंने नींबू का रस नहीं ऐड किया, तो मैंने उसको ऐड कर दिया। अब मैं इसको ढक दूंगी और ढकने के बाद इस पर ना कलसी भर के पानी, यानी कि कुछ भी वजन आप इस पर रख दो और उसको छोड़ दो आराम से आधा घंटा चालीस मिनट धीमी आंच पे कुक होने के लिए। आपके राइस भी खिले खिले पकेंगे और मसाला भी अच्छी तरीके से पक जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ रायता। तो रायता मैंने ना थोड़ी सी कोतमीर पुदीना बचा के रखा था, तो उसके अंदर मैंने दो कांदे एक टमाटर ऐड कर लिया और इसको अच्छी तरीके से मैंने ग्रेट कर लिया, यानी कि चॉप कर लिया। बस इसमें और कुछ नहीं। अभी मैं थोड़ी सी दही जो मैंने बचा के रखी थी आधा किलो में से, वो दही लूँगी और नमक ऐड करूँगी। इसमें मैंने बिल्कुल भी मिर्ची ऐड नहीं की। रायते से ये होता है कि ना biryani में एक तो थोड़ा बहुत नमक दही इधर उधर हो जाए या कुछ भी, वो एडजस्ट कर लेता है, और बिना रायते के biryani का कोई मज़ा ही नहीं आता पहली बात तो। तो ऐसा है, तो मैं ऐसे बनाया है रायता, जिसको हम लोग बोलते हैं Kuchumbbar. Biryani के साथ Kuchumbbar नहीं दिया बट यार नहीं, सबसे पहले ये आवाज़ आती है कोई भी दावत और फंक्शन में, तो बोलते हैं नहीं नहीं दिया है, रुको मिला के ला रही हूँ। मिला के ला रही हूँ क्यों बोलते हैं, क्योंकि कांदा और टमाटर जो भी वो रायते का सामान है वो अलग पैक होता है और दही अलग पैक होती है, तो वो घर में आके मिलाना पड़ता है। तो ये देख सकते हैं, ये मेरी बिल्ली लोग भी अलग है। तो ये है ना रायता, देखिए रेडी हो चुका है। बस अभी ये रेडी टू सर्व है, रेडी टू ईट है। रायता और biryani दोनों भी रेडी है। तो ऐसा है, ये देख सकते हैं biryani का फाइनल लुक। आप लोग यहाँ पे गर्म था तो मैं थोड़ा कपड़ा ले रही थी खोलने के लिए। तो बस यार सबसे पहले ना अभी साढ़े आठ बज चुका था, तो मुझे सबसे पहले ना इनके दोस्त का डब्बा रेडी करना था <laughs> जिसमें मोदक आए थे। लास्ट ईयर का डब्बा भी है और ये ईयर का भी है, तो ऐसा है। तो बस उनके लिए डब्बा पैक कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं चावल कितने खिले खिले हैं माशाल्लाह, मसाला भी अच्छी तरीके से रेडी हो चुका है। तो ऐसा है। तो चलिए फिर ये डब्बा रेडी करने के बाद और क्या हो, मुझे ना उज़्मा को कॉल करना है। तो ऐसा है, आप लोगों को वीडियो पसंद आई होंगी तो प्लीज़ लाइक करना। और मैंने फटाफट से ये Recipe शेयर की है, ज़्यादा लंबा नहीं किया वीडियो को, एकदम शॉर्टकट में मैंने ये वीडियो बनाई है। तो ऐसा है, ये है हमारी दम biryani जो कि एकदम रेडी है।
सुन रहे क्या? तेल बहुत ज़्यादा हो गया खाने में।
तो लाइक करना प्लीज़ और चैनल को सब्सक्राइब करना।
Got it?
आपके भाईजान अभी गए biryani देने के लिए उनके दोस्त को। अभी उज़मा है नानी के घर पे, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया। तो मैंने बोली आते वक्त उज़मा को लेके आना, क्योंकि जुम्मा से वो बोल रही है बच्ची मेरी कि अम्मी मुझे biryani खानी है, biryani खानी है, biryani खानी है। मैंने उसको बोला था बेटा मैं संडे के दिन बनाऊंगी, तो आज मैंने बनाई हूँ। तो मैं चाहती हूँ कि वो वहाँ से खाना खा के ना आए, यहीं पे खाए, लेकिन आते आते बाबू को दस बज जाएगा। तो वही उज़मा को ही फ़ोन, जीनी को ही फ़ोन कर रही थी ये बोलने के लिए कि उज़मा को खाना मत खिलाना, आज वो biryani खाएगी, तो ऐसा है। तो खैर biryani तो माशाल्लाह से अच्छी पकी। हाँ थोड़ा सा मेरा ना तेल ज़्यादा हो गया, क्यों झूठ बोलूँ, थोड़ा तेल ज़्यादा हो गया। और मुझे ना घी डालना था, लेकिन घी अवेलेबल नहीं था घर के अंदर, तो ऐसा है, अभी क्या कर सकते हो, तो ऐसा ही तेल के साथ, मतलब जो कांदे वाला तेल होता है ना, वो थोड़ा डालने का ऊपर से, क्योंकि फ्लेवर उसमें रहता है कांदे का, वो भी डालने का और घी भी डालने का दो चम्मच, लेकिन घी नहीं था मेरे पास, तो इसलिए मैंने तेल डाल और दो चम्मच डाल दिया, तो थोड़ा तेल ज़्यादा हो गया और कुछ नहीं। बाकी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। बाकी biryani बहुत टेस्टी बनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है माशाल्लाह से। चावल का जजमेंट अगर मैं आप लोगों को बता दूं तो मैंने चिकन मंगाया था पौना किलो और चावल मैंने पौना किलो से थोड़े से कम लिए थे, तो चावल और चिकन एक हिसाब से एक बराबर ही था। और दही मैंने जो डाली थी वो आधा किलो दही में थोड़ा सा रायता बनाया और बाकी दही मैंने इसके अंदर ऐड की। और बस रायता तो आप लोगों ने देखा मैंने कैसे बनाया। तो चलिए ये वीडियो को मैं करती हूँ यहीं पे एंड। और आप लोगों को अगर Recipe पसंद आई होगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।